हेलो गाइज मेरा नाम है शिशांग वेलवाल और एक और वीडियो में रेडमी नोट थ्री पाज एक और लेकर आया हूं जो कि है गेमिंग रिव्यू गेमिंग रिव्यू इसलिए लेकर आऊ है क्योंकि जो पिछला वीडियो जो मैंने डाला था इसका एक लंग टम उस पे मेरे चैनल जे साब से आप लोगों का रिस्पॉंस अच्छा था तो मैंने सूचा कि एक गीमिंग रिव्यू क्यों न डाला जाए तो जैसे आप देख सकते हैं आप पर है हमारे ड्मी नोट 3 जो की है 2016 के स्टार्टिंग का आट से पहले गई है एक्जाक्ट मन तो नहीं मुझे याद है लेकिन हाँ तब सब तक ठीक चल रहा है अगर आपको वीडियो देखनी है जिसमें मैंने उसका पूरा रिव्यू पूरी रिपोर्ट दिये तो आपका मैं लिंक देदूंगा डिस्रिप्श तो 10.2 और हम आपसे अंडरोड वर्जन 6 है तो इस हिसाब से अगर मैं देखू इसके अंदर चिपसेट से आज़ा था वाज़ा था स्नैपडेगन 650 तो 650 के हिसाब से मैंने इसके अंदर गेम इंस्टॉल करी है मैं इसके अंदर 4G और PUBG इंस्टॉल नहीं कर सकता क्यों PUBG जाता है इसमें क्योंकि वह पहले बाद इंस्टॉल भी नहीं हो सकती बाकी मैंने इसके अंदर और कोई हाई-end गेम ने डाला जो बेसिक ऑफ-लाइन गेम है मैंने वही डाले उससे एक आप लोगो आईडिया लग जाएगा तो आची गेमिंग की स्टार्ट करते हैं हम सीध तो जो कि मैंने अभी इसकी थोड़ी सी आवाज करते हैं मैंने अभी देखा कि इसके अंदर कोई गेमिंग के लिए एक तरीके का मोड दिया वह है तो उस मोड पे अगर मैं क्लिक करता हूँ हां तो आप जाए सकते हैं कि यहां पर इस पर एरप्लेइन वीडियो रिकॉर्ड और यह चोटे दो ऑप्शन और आ रहे हैं जो एक्जैक्ली मुझे पता नहीं है तो अब चोटा सा एक गेम प्ले स्टार्ट करते हैं जो कि बिल्कुल बेसिक है बिल्कुल गेम में मैंने ब है थोड़ा सा कैस दबा के गेम खेलते हैं थोड़ा मैं फोन की तरफ देख लेता हूं तो आप देख सकते हैं जहां तक मैं इस गेम को खेल रहा हूं हाँ यहां हलका सा फ्रीज हुआ रुका था गेम फोन हाँ हा मैं यह क्या हूँआ कि हलका हलका जो है फोन हलका हर पांच पांच तदद सेकंड पर फ्रीज हो रहा है लेकिन इसका मतलब यह निया कि यह गेम खेला नहीं जा सकता है इस फोन पे बहुत बारिकी से अगर एक अच्छे खासे लेवल पे हैं तो इस फोन पे आप इस गेम को खेल सकते हैं गाड़ी के अंदर टॉर्क नहीं है इतना तो चड़ नहीं रही है आप चड़ी तो आप देख सकते हैं overall एक सेकंड में गेम पॉस्ट करके आपको बैटरी का पॉसेंटेज दिखा रहता हूं तो आप देख सकते हैं गेम की जो फोन की जो बैटरी है वो ह आपको एक आइडिया इससे लग गया होगा कि फोन में यह वाला गेम कैसे चलता है फिर अब बात करते हैं हम सीधा सब्वे सफर की इसमें भी गेम टर्बो एक्टिवेट हुआ है बाकी अभी जो देखना होगा वो होगा सब्वे सफर की लोडिंग कितनी तेज होती है आप देख सकते हैं यहां पर लोडिंग जो है काफी स्लो है अगर हम आज के फोनों के बारे में बात करें तो लिटरल यह बहुत स्लो लोड हुआ है इसमें अब तक तो हम खेलना शुरू हो जाते हैं अगर कोई आज का फोन होता तो तो इससे एक आइडिया लग जाता है कि यह किस तरह की इसके अंदर आप देख सकते हैं कि कितना फोन उससे पुराना है बाकी हाँ अब आप जैसे अब देख सकते हैं यहां पर जड़ह सा भी फ्रेम ड्रॉप या जड़ा सा भी हैंक इस्यू नहीं है तो मैं तो यह क्या हूँँग कि थम्जफ है आज भी अगर ए प्लेयर यंवाल हिक्त कि आप देह सकते हैं यह इस तरीके गेमप्ले है हलांकि इस सब काफी हद तक सारी लोग इसको वाकिफ होंगे इस गेमप्ले से इस गेम से काफी हद तक गेम प्लेएबल है इस फोन के अंदर मैं लिटरली इस फोन में गेम खेलना एंजोई कर रहा हूँ मैं मुझे लगा कि ये फोन बहुत हैंक करेगा अपने टाइम पर अपने हिसाब से लेकिन फोन ने निराश नहीं किया अच्छा रिस्पॉंस दे रहा है तो इसी सही आइडिया लग जाता है कि हाँ फोन के अंदर मैं यह नहीं कहूंगा कि खतम हो चुका है फोन अभी भी गेमिंग के लिए है छोटे मोटे गेमिंग के लिए सही है अब मैं बात करता हूँ टेंपलन को भी थोड़े देर में खेलते हैं डॉक्टर ड्राइविंग पे क्लिक करता हूँ यह भी एक गेम जो है बहुत पहले से आप देखते वा रहे हैं यह फर्स्ट नमवर वन डॉक्टर ड्राइविंग वन है टू भी आ चुका है टू जो है वो ऑनलाइन है यह आफ्लाइन है गूगल प्ले गेम्स इसको भी मैंना भी अपडेट किया है तो जैसे कि आप देख सकते हैं अद्वटाइसमेंट आ रही हलके लगी अब जैसे कि यह गेम जो है वो थोड़ा सा कर्समें कंट्रोल ज्यादा है तो इसके हिसाफ से भी गेम के अंदर हाँ मैं यह नहीं कहूँगा कि फोन बिल्कुल भी नहीं खेल रहा है अच्छा खेला जा रहा है बहुत फोन के अंदर लिटरली फोन के अंदर इतनी अच्छी गेमिंग हो रही है बी भी तो कावीले तारीफ है सच में बहुत हिसाब से फोन के अंदर परफॉमेंस वाइस अभी जैसे कि हमने देखा था 57 परसंट इसके अंदर बैटरी थी वह भी अभी चेक किया जाएगा कि सारी गेमिंग के बाद भी कितना बैटरी फोन ने खाई है कितनी बैटरी बचीवी है फोन में कि मैं थोड़ा स्लो कर लेता हूं तेज जा रहा हूं कि अगर आप चाहें तो मैं इसकी आवाज बढ़ा देता हूं तो आपको एक आइडिया लग गया होगा कि कैसे इस गेम को हम खेल पा रहे है तो बंद करते हैं इसको और जाते हैं अगले गेम पर एक आइडिया लग जाता है कि इसी सही कि हाँ फोन के अंदर गेमिंग का कोई भी छोटे गेमों में कोई इश्यू नहीं है जो कि अगर मैं कहूं ऑफ-लाइन तो नहीं है बाकि अगर मैं बात करूं इस गेम के बारे में जो कि मुझे पर प्रूब्में नहीं करें गेम में ठीक हम केरियर से स्टार्ट करते हैं और प्ले अनिवे थोड़ा सा होप करता हूं थोड़ी सी आवाज आ रही होगी आपको तो आप देख सकते हैं कि जैसे भी ना फ्रेम ड्रॉप मैंने जो देखी थी वो हिल क्लाइमिंग में देखी थी लगाने यह सारे गेम जो थोड़े हैवी ग्राफिक्स हैं यह तो बहुत अच्छी तरह चल रहे हैं इसमें तो यह एक तरीका का क्रेश हो गया क्रेश में भी फोन हैंग नहीं हुआ एकदम से क्रेश हुआ टाइम आप हो गया आप देख सकते हैं इसके अंदर इस तरीका का कुछ था गेम्प्ले और हम बात कर लेते हैं अपने लास्ट गेम की जो की है टेम्पल रन इसमें भी गेम बूस्ट जो था वो एक तरीका का एक्टिवेट हुआ तो गाइज हम टेम्पल रन नहीं खेलते हैं क्योंकि टेम्पल रन में कुछ इशू आ रहा है गेम में डानलोडिंग का और मुझे वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करनी है तो आप एक तरीके सा एडिया लगा सकते हैं कि आप 5 साल पुराने फोन के अंदर भी गेमिंग कर स सकते हैं अगर मैं बात करूं हाँ एसफॉल्ट एट तो एसफॉल्ट एट भी अगर स्पेस ऐफोन में तो खेला जा सकता है हमें एक पुराना वर्जन का एसफॉल्ट एट ढूना पड़ेगा गूगल पे और जो कि Android 6 में कंपेटिबल हो तो हम उससे खेल सकते हैं बाकी बा नर्मल वेस्ट से काफी ज्यादा गरम हुआ है वाकि अगर आप इसकी बैटरी देखें तो एक सेकेंड जरा फोकस पर लियाते हैं 54 परसंट बैटरी है जो की थी 57 से मतलब अगर आप मानके चलें तीन परसंट बैटरी का लॉस हुआ हाई हाइडली हाइडली पांच-छे मिनट की गेमिंग में तो जो की ठीक है बैटरी इसके अंदर ऑजिजिनल मिकी की पड़ी है तो शामी की पड़ी है तो उसस आप सच् तो अवरॉल मेरा एक्सपिरियंस गेमिंग का इस फोन के साथ जो भी है अच्छा है आशा करता हूं वीडियो जड़ा सी भी हल्फुल लगे या अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए चैनल को सस्क्राइब करना बहुत ज़रूरी है थैंक्स वाचिंग